Ready? Start! यदि हम उसके आधार भूश सिद्धानि पर दिरिष्टि पात करे तो हमको पता चलता है कि हमने संसार में एक जो सबसे बड़ा काम किया है वह यह है कि हमने तनाव को कम करने का प्रेतन किया है। जिस समय हमने नई-नई स्वतंतरता प्राप्त की तो हमारे सामने बहुत से प्रेशन थे उनके साथ ही हमारे दो गुट थें जो कि एटम बम और दुसरे बम लिये हुए हमको चुनौती दे रहे थे कि अगर हमने उनमे से किसी एक गुट में समलित नहीं हुए तो हमको बड़ी कठनाई होगी उस समय भी हमारे परधान मंतरी ने हमारे देश की वेदैसिक नीती को इसी अस्तर पर राका जिसके कारण आज हम संसार में अपना सिर उचा उठा सकते हैं हमने जो संसार के सामने पंचसील के सिद्धान को रखा उसका सबसे बड़ा फलिया हुआ की एक सम्मे में बड़े उत्साह के साथ संसार के 29 राश्टों ने जो कि एसिया और अफ्रीका से संबंद रखते थे यह घोशना की कि हम संसार में तनाव कम करना चाहते हैं और साथ ही हम यह चाहते हैं कि संसार में जो विभिन समाजिक और आर्थिक नीतियां हैं वे साथ साथ चल सके हम हमारी व्यदैसिक नीती में जो सबसे महतपूर्ण चीज है वह है सा अस्तित्व की भावना उसी भावना के फलसरूप हम देखते हैं कि आज कोडिया का यूध नहीं हुआ जो की एक तीसरे विश्व यूध के रूप में परिवर्तित हो सकता है। यह देखें कि हम इसमें से कहां तक बढ़ा सकते हैं। किसी चीज का मुल्य क्या हो महंगी पड़े या सस्ति पड़े इसको हमें विशेश नहीं देखना है। जैसा कि पहले मैंने कहां मैं समझता हूँ कि हमारे इस सरम विभाग का महत्व दिन प्रति दिन बढ़ेगा। जिनकी तरफ आपका ध्यान भी नहीं है। उन प्रशनों को आपको लेना पड़ेगा। आपका सरम विभाग अधिकतर और द्योगिक सरमिकों की ओर ध्यान दे रहा है। और अभी हमारे मानिय सदश ने जोग खेतिहर मजदूरों की दसा सुधारने की ओर भी आपका ध्यान दिलाया था और बतलाया था कि आज उनकी कैसी खराब हालत हो रही है। मैं उनसे पूरी तरह सहमत हूँ, हमारी सरकार का ध्यान देहाती सरमिकों की ओर नहीं गया है, उनकी बड़ी बुरी हालत है, आपने उनकी दसा सुधारने के लिए क्या किया है, मैं पूछना चाहता हूँ जो लाखों और करोरों आदमी देहातों में बेकार बैठे हुए हैं, उनको मजदूरी और काम दिलाने के लिए आप क्या कर रहे हैं, करीब सात लाख आदमी नौकरीयों के लिए प्रार्थी हैं, जैसा कि रिपोर्ट में लिखा है, इनके अतरिक्त कितने ही लाखों और करोरों आदमी देहातों में बेकार बैठे हुए हैं, और कितने ही आधी बेकारी की हालत में हैं और स्रम विभाग उन बेकारों और आदी बेकारी वालों की संख्या पता लगाने में असमर्थ है, उनकी संख्या हमको कहीं नहीं मिलती है, मेरा निवेदन यह है कि हमारे देश में बेकारी बहुत अधिक है, जितना अधिक हम बेकारी को दूर कर सके उतना ही अधिक हम अपने देश और समाज को सुखी बनाएंगे इस कारे में आपका और आपके विभाग का दाईत वो बहुत अधिक है जो भी नया काम आरंभ होता है उसका दाईत उस्रम विभाग पर रहता है धन जनता की भलाई के लिए खर्च होना चाहिए महोदे जब तक अहिंदी भासी हिंदी को हिर्दे से सुखार नहीं करते तब तक वह राष्ट भासा का अस्थान नहीं पा सकती और यह तब ही हो सकता है जब यह समझे कि इसमें उनका भी योगदान है और उन्होंने इससे केवल लिया ही नहीं बल्कि इसे कुछ दिया भी है और उन पर बन सकती है यह भी आवश्यक नहीं है कि उसको स्विकार करने पर आप वही लिखना आरंभ कर दें परंतु जो वे लिखे उसको आप गलत ना समझे आज किसी भी भासा का रूप वही नहीं है जो उसके प्रारम भी काल में था उसमें परिवर्तन होता रहता है हिंदी के इति नव यूग में जब वह देश की भासा बनने जा रही है तो उसमें थोड़ा अंतर करना भी परे तो वह स्विकार कर लेना चाहिए जिससे उसका अन्य परदेशों के लोगों के साथ मेल बेठ जाए कई अहिंदी भासा भासी लोगों ने भी हिंदी की काफी सेवा की है आप इसका भी यही विचार है जो मेरा है मैं चाहता हूँ कि इनको भी हिंदी की सेवा करने का अवसर दिया जाना चाहिए उसका फल हिंदी के लिए और देश के लिए अच्छा ही होगा मान पत्र में आपने संस्कृत के संस्कृत के अध्यन अवश्यक है क्योंकि देश की सभी भासाओं का स्रोत वही भासा है, संस्क्रीट से हमारा संबंध अटूठ है, इसकी पढ़ाई लिखाई कम हो गई है, यह हमारे लिए दुख की बात है, मैं आक्सा करता हूँ कि इसकी उन्नती होगी, श्टॉप, दोस्तों यह फर्श डिवेट का 17, 18 और 19 प्रतिलेखन संक्या ह आप इसे एक वार प्रैक्टिस करें, जुस्ट हाथ को फ्री करने के लिए, तो चलिए मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए